देश में जहां तेजी से सडकों का जाल बिछाया जा रहा है वहीं अब योरोप को पीछे छोड़ते हुए भारत ये रेल ने एक बड़ी उपलब्धी अपने नाम करने का अभियान शुरू कर दिया है योरोप के बाद भारत में दुनिया का सबसे उचा रेलवे ब्रिज बनाय जाने की तयारी चल रही है भारत से पहले ये खिताब योरोप के मॉंटी निग्रो के माला रिजे का वाइड़क के नाम था जोकी 149 मीटर उचा है मगर अब अपने देश में इससे भी उचा रेलवे साथ केंद्र सरकार भी खासी उत्साहित है वहीं भारतीय रेलवे इसे अपनी सबसे बड़ी उपलब्धी करार दे रहा है इस पुल को बनाने वाले अधिकारियों में भी खुशी की लहर है बता दे कि भारतीय रेल द्वारा मणीपुर के जीरी बामें फाल में पुलों का खुबसूरत जाल बिछाया जा रहा है इसके लिए उचे खंबो का निर्मान तेज गती से चल रहा है मणीपुर के इसी रेल लाइनों के निर्मान के दोरान ही दुनिया का सबसे उचा रेल ब्रिज खंबा बनाया गया है जिसकी कुल उचाई 141 मीटर है जो कि योरोप के 149 मीटर के मुकाबले 2 मीटर ज्यादा उचा है इस रेल लाइन का काम पूरा होते ही देश के कई राज्ये सीधे तोर पर इंफाल से जुड़ जाएंगे जो की एक तरह से ब्रॉड गेज नेटवर्क को जोडने का काम करेगा इस रेल लाइन और उचे उचे फ्लाइओवर का निर्माण पूरा होते ही इंफाल की दूरी दिल्ली से महज कुछ घंटों में ही पूरी की जा सकेगी और देश के इस हिस्से में रहने वाले लोगों का सीधा जुड़ाओ अन्य प्रदेशों से हो सकेगा पुल का निर्माण करने वाले इंजिनियरों का कहना है कि साल 2023 में इस रेल पर योजना का काम पूरा हो जाएगा और उस पर आवा गमन भी शुरू हो जाएगा पुल का निर्माण कारे करने वाली टीम के इंजिनियर का कहना है कि प्रथम चरण में इस पर योजना की 12 किलोमेटर की लाइन का निर्माण कारे शुरू कर दिया गया है जबकि इससे पहले शुरू किये गए प्रोजेक्ट का काम करीब पूरा हो चुका है। उन्हें पूरी उम्मीद है कि दूसरे चरण का काम साल 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा। इसके साथ ही तीसरे चरण में चल रहा निर्मार कारे जो की खोंग सांग से टुपल के बीच है वो भी साल 2022 में ही पूरा होने की संभावना है। वही टुपल से इंफाल के बीच चौथे चरण का काम भी अभी बाकी है। जिस गती से टीम काम कर रही है उसे देखते हुए ये आसानी से कहा जा सकता है कि इस पर योजना का तीसरा चरण साल 2023 तक पूरा कर लिया जाएगा। आपको बता दे कि दुनिया के इस सबसे उचे पुल को बनाये जाने की लागत 374 करोड रुपे है। अधिकारियों का कहना है कि इस प्रोजेक्ट पर युदहस्तर पर काम किया जा रहा है। उनके सामने ये चुनौती है कि वो दुनिया के ऐसे सबसे पहले देश बनने जा रहे हैं जहां सबसे उचा रेलवे ब्रेज होगा। एक तरह से वो यूरोप जैसे विक्सित देश को टक्कर देने वाले हैं। इसलिए उनके सामने इस कारे को बहतर और समय पर पूरा करना किसी बड़ी चुनौती से कम भी नहीं है। Bureau Report UpToDate भारत